नमस्कार, आज हमें नेकर बनाएंगे। ये मैंने बचे हुए कपड़े से बनाया है और ये तीन चार साल की बच्ची के लिए है। आप ये नेकर लड़के के लिए भी बना सकती हैं और लड़की के लिए भी बना सकती हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप वीडियो को पूरा देखेंगी तो आप आसानी से इसे बना पाएंगी। नेकर बनाने के लिए मैंने ये बचा हुआ कपड़ा लिया है और इसको मैंने ऐसे एक बार फोल्ड करके रख लिया है। फोल्ड करने के बाद में इसकी लंबाई है साढ़े तेरह इंच। यहाँ तक इसकी लंबाई साढ़े तेरह इंच है। इधर की साइड से एक्स्ट्रा है और चौड़ाई है इसकी तीस इंच। मैंने इसको ऐसे फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इसको एक बार और फोल्ड कर देंगे। इसको मैंने बारह इंच तक फोल्ड कर दिया है। अब ये कपड़ा हमारा चार लेयर में रखा हुआ है। ऊपर की साइड से दो इंच पे हम इलास्टिक डालने के लिए निशान लगा देंगे। अब इस निशान से नीचे की साइड में हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। नेकर की तैयार लंबाई रखेंगे हम दस इंच और एक इंच का हम मार्जिन रखेंगे, तो ग्यारह इंच पे हम निशान लगा लेंगे। यहाँ पे हम हिप के लिए निशान लगाएंगे। हिप के लिए निशान हम आठ इंच पे लगाएंगे। अब इस निशान से नीचे की साइड में हम आसन के लिए निशान लगाएंगे। आसन के लिए निशान हम आठ इंच पे लगाएंगे। इस निशान को ऐसे सीधा कर लेंगे। इस जगह पे आगे की साइड में हम डेढ़ इंच बढ़ा देंगे। इसमें हम गोलाई कर देंगे। अब हम मोरी के लिए निशान लगाएंगे। मोरी के लिए निशान हम साढ़े सात इंच पर लगाएंगे। अब यहाँ से ऐसे निशान लगा देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब हम इसको खोल के ऊपर की साइड से और खोल देंगे। यहाँ से इसको कट कर देंगे।
ये मैंने ऊपर की साइड से इसको खोल दिया है। अब हम इसकी सिलाई शुरू करेंगे। तो इनको मैंने ऐसे सीधी साइड से रख लिया है, सीधी साइड एक साइड में है और ऐसे सिलाई लगा के हम दोनों साइड के आसन जोड़ देंगे। इनको ऐसे रख के हम इसके आसन को जोड़ देंगे। इस पर हम डबल सिलाई लगा देंगे। ऐसे ही हम दूसरी साइड के आसन को भी जोड़ देंगे। इस सिलाई को भी हम डबल कर देंगे। आसन जोड़ने के बाद हम मोहरी पे सिलाई लगाएंगे। ये मोहरी वाली साइड को ऐसे डबल फोल्ड करेंगे उल्टी साइड में और सिलाई लगा देंगे। दोनों मोहरी पर ऐसे ही सिलाई लगा देंगे। अब इसको हम ऐसे रख लेंगे। इसको मैंने ऐसे रख लिया है। अब हम इसके बीच की सिलाई लगा देंगे। यहाँ पे सिलाई को डबल कर देंगे। अब हम इसकी बेल्ट तैयार करेंगे। तो हम सीधी साइड में दो इंच पर निशान लगा लेंगे। इसकी बेल्ट तैयार करने के लिए पहले हम इसको आधा इंच फोल्ड करेंगे, इसके बाद इसको डेढ़ इंच और फोल्ड करेंगे और ऐसे फोल्ड करके हम सिलाई लगा के बेल्ट तैयार कर लेंगे। ये मैंने थोड़ी सी जगह खुली छोड़ दी है इलास्टिक डालने के लिए। इलास्टिक डालने के बाद हम इस जगह को सिल देंगे। ये मैंने इलास्टिक ली है इसमें डालने के लिए। इसकी लंबाई है 19 इंच और चौड़ाई है एक इंच। इसको सेफ्टी पिन की सहायता से हम इसमें डाल देंगे। इनको ऐसे पकड़ के ऐसे सिलाई लगा देंगे दो तीन बार। अब हम इसकी खुली हुई साइड को सिल देंगे। अब हम इलास्टिक के बीच में सिलाई लगा देंगे और इलास्टिक को हम ऐसे दो चार बार खींच के इसके ऊपर कपड़ा बराबर कर लेंगे। मैंने इलास्टिक के बीच में सिलाई लगा दी है। अब ये नेकर हमारा बनके तैयार है। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.